हाई फ्रेंड्स वेल्गम बैक टो मैं चैनल आज के इस वीडियो में आपको ओला में जो है फूट को जो है कैसे पिक अप करना है कैसे डिलेवर करना है बताऊंगा और अभी तक आप यहां पर चैनल को सब्सक्राइब किजिए वीडियो को लाइक करिए ज्यादा स्यादा शे उसका वीडियो बना चुका हूं डिस्क्रिश्चन में वीडियो है आप डिरेक्ट जाके इसका वाच चक कर सकते हैं तो हम सिंपली करेंगे यह क्या यहां पर ओन डूटी करेंगे ठीक है अभी आफ डूटी है अभी यह ओन डूटी हो चुका है ठीक है जैसी ओन डूटी हो तो हमें यहाँ पर जो है order request आ चुकी है देखिए 55 पिस की जो है booking है pick up distance है drop distance है नीचे यह एक sub button है तो simply हमको accept button पर click करना है ठीक है जैसे ही आप accept button पर click करते हो तो आपको right side पर blue color में navigate का option देखेगा उस पर आपको click कर जेना है ठीक है यह navigate पर click करेंगे तो आपको google map जो है on ह होचे गया और एक बात देहें आप ओला में buy card हो car जो भी चलाते हो अपने google map को up to date रखिए इसलिए कि आपको pick up location drop location exact चो करेगा ठीक है अब यहाँ पर देखिए हम को करना क्या है drop point के तरफ बढ़ना है तो देखिए हम जैसे restaurant को reach हो जाते हैं hotel को reach होते हैं तो exact जो है point पर पॉइचने के बाद आपको करना किया यहाँ पर google map को open close करना है और ola partner app को open करना है map को close करेंगे ola के icon पर click करने के बाद करते ही जो है map close हो जाएगा जैसी आप जो है restaurant restaurant और बैकरी हो जहां पर भी आप reach हो जाते हो तो आपको क्या करना है reach restaurant बलके आपको निचे दिखरा होगा option एक मटबी दिखा जाता हम आपको निचे जो है आपको दिखरा होगा उसे left से अपने right side पर slide करना है ठीक है यह हम restaurant को reach हो जाएंगे ठीक है जैसे restaurant रीच हो जाते ह होती है वह आपको जो है restaurant में show करना पड़ता है जबी आपको order मिलेगा ठीक है order उपर भी देहें लिखा हुआ है है आपको customer ने क्या-क्या order किया था उपर लिखा हुआ है अब इन केस अगर आपको जो रेस्टोरेंट से contact करना तो call के सिंबल पर क्लिक करके रेस्टोरेंट से direct contact कर सकते है ठीक है यह रेस्टोरेंट पर में एक बात हो चुकी थी तो फोड प्रीपर हो रहा था यानि बन र रहा होगा फूड पिकप अपि आपको मैं मार्क करके यह पर दिखाऊंगा ठीक है तो फूड को यह है पिकप कर लीजिए यहाँ पर जैसे आप फूड पिकप करोगे तो यहाँ पर customer का जो है ड्रॉप पाइंट स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर फिर से आपको यह Ready कर आपको फूड करना है करस्तमार के पीकप लुकेशन की पास जाने के लिए ठीक है तो हम्हें पर के बताएव बाता हेव लुकेशन सो फूड अप करेंगे मैप के दो फटोइन आप फॉलौ कर्देगे म 이런 क फ मेपके we भाइंग हम कर में क्स्टमार के पिकप tracking को जाए तो देखिए जैसे ही हम कस्टमर के लुकेशन के लिए पहुंचेंगे तो गूगल मैपको क्लोस करेंगे ओला के आइकन पर क्लिक करके यहां पर ओला के आइकन पर क्लिक कर दीजे और गूगल मैपको जो है क्लोस करिए यहां पर क्लोस करने के बाद आप नीचे जो है कॉल का सिंबल दिख रहा होगा कस्टमर के नाम दिख रहा होग लेसे right side पर slide करना है उसे ठीक है customer को notification चले जाएगा उसके बाद आप customer से direct contact कर सकते हैं यहाँ पर contact करने के लिए फिर से call call के symbol पर click करिए कर देने के बाद इस तरह से आपको landline number आएगा उसी से जो है आपको customer से connect होगा call ठीक है उसके बाद हमको करना क्या है यहाँ पर अगला स्टप नीचे जो है food deliverable के दिख रहा होगा आपको उसे left से अपने right पर करना है मैं भी food deliver को यहाँ पर left से जो है right करूँगा यहाँ पर आपको ओटीपी जो है इंटर करने के लिए बताएगा जब तक आप ओटीपी इंटर नहीं करोगे उस वक्त तक जो है आपको order complete नहीं होगा ठीक है मैं यहाँ पर जो है food deliver के दिख रहा है उस पर complete करके कर देता है यहाँ पर जो है आप जैसे ही food deliver पर click करेंगे तो आपको इस तरह से paid online बिलके option आएगा ठीक है ठीक है यहाँ पर हमारी राइड जो है फर्स्ट राइड जो है food delivery की complete हो चुकी है ठीक है आई होम के छोटा सा वीडियो पसनाया होगा वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ज्याद ज्यादा शेयर करिए और आप मैंसे जिसके से वह भी गोला उबर इ सब्सक्राइब हो सकते हैं जब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्स फॉर पॉचिंग